Hello everyone, welcome to KV TEACHERS GUILD. So बच्चों, ये है सेकेंड पार्ट Class-3 Maths के चैप्टर नंबर 2 Toy Joy का। इस चैप्टर के स्टार्टिंग के कुछ टॉपिक्स हम पार्ट 1 में कवर कर चुके हैं और हम थे पेज नंबर 12 पर। तो यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन है, लुक एट these shapes, इन सभी शेप्स को देखिए and answer the following questions, और इन क्वेश्चंस को आंसर करिए। सबसे पहले सर्कल द क्यूब्स, जितने भी क्यूब्स हैं, जैसे ये क्यूब है, क्यूब, ये भी क्यूब है, इन सभी को आपको सर्कल करना है, इनके चारों तरफ एक सर्कल ड्रॉ करना है। सो ये है एक क्यूब, इसके चारों तरफ आप सर्कल ड्रॉ करेंगे। देन इस क्यूब के and around this cube also. Okay, आगे है put a tick against the shapes that are cones. Cones shape के साइड में अगेंस्ट आपको एक टिक पुट करना है। जैसे ये कोन है, ये कोन है और ये कोन है, तो यहाँ पर आप लगाएंगे tick, tick, cone, cone and cone. Next है put a cross against the shapes that are cylinders. जो सिलेंडर्स हैं, जैसे ये एक सिलेंडर है, ये एक सिलेंडर है, ये भी सिलेंडर है, उनके अगेंस्ट आपको क्रॉस पुट करना है। तो यहाँ पर cross, cross, cross. Okay, next now put a box around the cuboids. जो क्यूबॉइड्स हैं, जैसे ये क्यूबॉइड है, क्यूबॉइड, और ये भी क्यूबॉइड है, उनके चारों तरफ आपको एक बॉक्स पुट करना है। तो इसके चारों तरफ आप बॉक्स बनाएंगे, क्यूबॉइड, ये भी क्यूबॉइड है, ये बॉक्स और ये बॉक्स। ओके, इसमें एक शेप बची है, ये, ये है एक स्फेयर। स्फेयर के बारे में कुछ यहाँ पर नहीं कहा है। ओके, नेक्स्ट आगे है नेम द शेप्स, शेप का नाम बताइए विद नो एजेस, जिसमें कोई भी एज नहीं है। देखो एजेस हमने देखा था इससे पहले क्यूबॉइड के केस में। एज हम बोलते हैं ये जो लाइंस हैं, ये जैसे लाइन आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, तो क्यूबॉइड में एज होती हैं, ये है इसकी एज। सिमिलरली ये एक सिलेंडर है, ये सिलेंडर की एज है। ज़रूरी नहीं है कि एज बिल्कुल सीधी ही हो, कर्व्ड भी हो सकती है। जो आपका कोन है उसमें भी ये एज है, जहाँ पर एक फ्लैट फेस और एक ऊपर की जो आपका कर्व्ड फेस है वो मिलते हैं। देन जो क्यूब है उसमें तो ट्वेल्व एजेस होती हैं, ये हमने देखा था, ये इसकी एजेस हैं। एजेस नहीं होती हैं स्फेयर में। बॉल अगर आप देखोगे उसमें कोई भी लाइन आपको ऐसी नहीं मिलेगी जहां पर दो फेस जुड़े हुए हो। तो इसका आंसर होगा स्फेयर। स्फेयर की कोई भी एज नहीं होती, ना ही कोई कॉर्नर होता है उसमें, sphere. Next, with only flat faces, कौन सी वो शेप्स हैं जिसमें सिर्फ फ्लैट फेस होते हैं? जैसे ये क्यूब है, ये फेस भी बिल्कुल फ्लैट है, ये भी बिल्कुल फ्लैट है, बिल्कुल सीधा है। क्यूब में फ्लैट फेसेस होते हैं, टॉप भी बिल्कुल सीधा होगा, बॉटम साइड से भी। सिमिलरली क्यूबॉइड में अगर आप डस्टर देखें जो क्यूबॉइड शेप में है, सारे साइड्स उसकी बिल्कुल फ्लैट है, जो इरेज करने के काम आती है वो भी बिल्कुल फ्लैट है, राउंड नहीं है, ठीक है। तो क्यूब और क्यूबॉइड में सभी फेसेस फ्लैट होते हैं। जबकि अगर आप कोन में देखें, ये कोन है, अपनी बॉटल में देखें, उसका जो साइड वाला फेस है वो राउंड होता है, बॉटल बिल्कुल सीधी नहीं होती, अगर वो सिलेंडर है शेप में गोल होती है। तो सारे फ्लैट फेसेस होते हैं क्यूब और क्यूबॉइड में। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो इसका आंसर आप लिखेंगे cube and cuboid. Next, now with only curved faces, कौन सी वो शेप है जिसमें सिर्फ कर्व्ड फेस होते हैं, कोई भी सीधा फेस नहीं होता। अब एक एक को देखते हैं। क्यूब और क्यूबॉइड तो हमने देखे, इनमें सिर्फ सीधे फेस होते हैं, कोई भी कर्व्ड फेस नहीं होता। अब अगर आप कोन को देखेंगे, कोन में ये वाला फेस कर्व्ड है, लेकिन बॉटम का ये जो फेस है नीचे का, ये बिल्कुल फ्लैट है, ये बिल्कुल सीधा है, ये कर्व्ड नहीं है, ये राउंड नहीं है। देखो ये कोन था, कोन में ये कर्व्ड फेस है, राउंड है। अगर कैप आप देखेंगे, जोकर की कैप या आइसक्रीम कोन आप देखेंगे, यहाँ से ये पार्ट आपको गोल मिलेगा, हाथ फेरने से राउंड दिखाई देगा। लेकिन ये जो नीचे का पार्ट है, ये वाला, ये जो रेड, अ, कलर में है अभी, ये फ्लैट फेस होता है बिल्कुल। ये जितने भी कोन शेप के ऑब्जेक्ट्स हैं, जैसे कि ये है, तो ये पार्ट इसका राउंड है लेकिन नीचे से ये फ्लैट है। ये आइसक्रीम कोन है, यहाँ से राउंड है लेकिन यहाँ से फ्लैट होगा, बिल्कुल सीधा है। तो इसमें सभी राउंड फेसेस नहीं है, कोन में भी नहीं है, क्यूब क्यूबॉइड्स में भी नहीं है। अब देखते हैं सिलेंडर को। अपनी बॉटल को अगर आप देखें या कोई बॉक्स जो सिलेंडर हो शेप में, चारों तरफ से वो राउंड है, हाथ आप लगाएंगे गोल आपको लगेगा, लेकिन ऊपर टॉप और बॉटम उसका बिल्कुल फ्लैट है। ये देखो, ये अगर सिलेंडर्स हैं, ये देखिए इसमें ये साइड का फेस राउंड है, लेकिन कोई भी सिलेंडर ऊपर से टॉप सरफेस जो है इसका और बॉटम ये फ्लैट होते हैं। ये सिलेंडर है, ये फेस, ये जो टॉप का फेस आप देखेंगे और नीचे भी सिमिलरली वैसे ही ये है बिल्कुल फ्लैट फेस। जैसे ये कैन आप देखो या फिर ये बैटरी का सेल आप देखो, ये कुछ शेप्स हमने देखी थी जो सिलेंडर्स हैं। केक को अगर आप देखें साइड से राउंड है लेकिन ऊपर से फ्लैट है, बिल्कुल सीधा है, ऊपर से ये राउंड नहीं है, मतलब इसमें भी सभी जो फेसेस हैं वो कर्व्ड नहीं होते हैं। तो इन चारों शेप्स में तो कर्व्ड फेसेस नहीं है, क्यूबॉइड में नहीं है, क्यूब में नहीं है, कोन में नहीं है, सिलेंडर में नहीं है। एक सिर्फ शेप बची जो कि है एक स्फेयर। स्फेयर में देखते हैं बॉल, अगर आप देखो, आप बॉल को किसी भी एंगल से किसी भी साइड से अगर पकड़ते हैं, टच करते हैं, तो वो आपको हर जगह से राउंड दिखाई देगी, कहीं से भी फ्लैट नहीं है। देखिए जैसे ये स्फेयर्स हैं, बॉल हर जगह से राउंड है, आपने ऑरेंज खाया होगा वो हर तरफ से राउंड होता है, फ्लैट कहीं से नहीं होता, आपकी आई बॉल राउंड है, ग्लोब हर तरफ से राउंड होता है, तो इसमें कोई भी फ्लैट फेस नहीं होता है एक स्फेयर में। बाकी क्यूब में भी फ्लैट फेसेस हैं, बिल्कुल फ्लैट है ऊपर, ये फ्लैट है, इसमें तो सभी फ्लैट फेसेस हैं। सिलेंडर में ये राउंड फेस है और ऊपर के दो फेसेस, ऊपर और नीचे के दो फेसेस फ्लैट हैं। क्यूबॉइड में भी सभी फ्लैट फेसेस ही हैं। ओके, तो इसका आंसर होगा स्फेयर। यहाँ पर आंसर आप लिखेंगे स्फेयर। नेक्स्ट आगे है with both straight and curved edges, जिसमें सीधी एज भी है और कर्व्ड एज भी है। अभी one by one in shapes को अगर हम देखें, एज हम बोलते हैं ये जो एक लाइन बनी हुई है जहां पर ये फेस और ये फेस मिला है, तो क्यूबॉइड में सभी सीधी एजेस हैं, ये भी बिल्कुल सीधी है, स्ट्रेट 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 स्ट्रेट, बारह की बारह एजेस बिल्कुल सीधी होती है। तो इसमें तो कहा गया है स्ट्रेट भी हो और कर्व्ड भी हो, इसमें सिर्फ स्ट्रेट है, कर्व्ड नहीं है। लिख लेते हैं स्ट्रेट है, कर्व्ड नहीं है। उसके बाद आते हैं सेकंड क्यूब पर, इसमें भी सभी स्ट्रेट एजेस हैं, सीधी हैं सभी, कोई भी राउंड नहीं है, कर्व्ड नहीं है, तो इसमें भी all straight no curved. Then cone, cone को अगर आप देखें इसमें नीचे सिर्फ एक ये एज होती है, ये राउंड, जहाँ पर ये कैप को अगर आप देखें उसमें सिर्फ नीचे ही आपको एक राउंड लाइन मिलेगी, इसमें सिर्फ कर्व्ड एज है, कोई भी स्ट्रेट एज नहीं है। Then cylinder को अगर आप देखें, ये वाली एज ये भी राउंड है, ये एज भी राउंड है, इसमें भी दो एजेस होती है, दोनों राउंड है, कर्व्ड है, कोई स्ट्रेट नहीं है। और स्फेयर में तो कोई एज होती ही नहीं है। तो कोई भी ऐसी शेप नहीं है जिसमें कर्व्ड एज भी हो और स्ट्रेट एज भी हो।
देखो, सबसे पहले क्यूब, क्यूब और क्यूबॉइड में सभी सीधी एजेस हैं, straight straight straight, all straight edges, बारह की बारह। फिर सर्कल में, सॉरी स्फेयर में कोई भी एज नहीं होती, वो बिल्कुल हर तरफ से कोई एज नहीं होती, कोई कॉर्नर नहीं होता, हर तरफ से बिल्कुल राउंड होता है, तो इसमें कोई एज नहीं, ना स्ट्रेट ना कर्व्ड। Then cube में भी सभी स्ट्रेट हैं, सा-, सारी सीधी एजेस हैं, राउंड नहीं है। सिलेंडर में ये एज भी राउंड है और नीचे वाली एज भी राउंड है, ये एज नहीं है, इनको सीधा नहीं मानना आपको कि ये भी तो एज है। ये अगर आप बॉटल को देखें तो यहाँ पर कोई एज नहीं होती, कोई लाइन नहीं होती, यही सिर्फ दो चीज़ें हैं जिनको आप एजेस बोलेंगे। एक ऊपर का पार्ट, अगर बॉटल के ऊपर हाथ, जैसे कप है, कप के ऊपर हाथ आप घुमाएं तो यहाँ पर ये आपको एक लाइन मिलेगी। Then नीचे दोनों ही एजेस कर्व्ड है, कोई भी स्ट्रेट एज नहीं है। इसी तरीके से कोन में भी नीचे ये एक एज है जो कि कर्व्ड है, ऊपर कोई भी स्ट्रेट एज नहीं है। आंसर आप लिखेंगे नन, कोई भी ऐसी शेप नहीं है with both straight and curved edges. So answer is no one, कोई नहीं। Next, with both flat and curved faces, flat और कर्व्ड फेसेस ज़रूर होते हैं। किनके? जैसे कोन को अगर आप देखें, नीचे का फेस बिल्कुल फ्लैट है, अगर, अ, कोई ऐसा कोन शेप में आइसक्रीम कोन आप लें, नीचे बिल्कुल फ्लैट आपको दिखाई देगा, और ये चारों तरफ का बिल्कुल कर्व्ड है, राउंड है। ऐसे ही सिलेंडर को अगर आप देखें, ये दोनों फेसेस फ्लैट है, बिल्कुल सीधे है, हाथ अगर आप लगाएंगे बिल्कुल सीधा जाएगा, और ये कर्व्ड है, ये राउंड है। तो इसका आंसर होगा cone and cylinder, cone and cylinder. और ये क्वेश्चंस आप याद भी रखेंगे। हमारे पास कुछ शेप्स ऐसी है, दो शेप ऐसी हैं जिनमें सभी फेसेस बिल्कुल स्ट्रेट है, बिल्कुल सीधे फेसेस हैं और सभी एजेस भी बिल्कुल स्ट्रेट हैं। वो कौन-कौन सी दो शेप्स हैं? क्यूब और क्यूबॉइड। Then दो शेप ऐसी है जिसमें राउंड फेस भी है और फ्लैट फेस भी है, ये है सिलेंडर और कोन। ये चारों तरफ से राउंड है, नीचे फ्लैट है, इसमें ऊपर नीचे फ्लैट और चारों तरफ से राउंड है, लेकिन इन दोनों में एज राउंड है, कोई भी सीधी एज नहीं है, ये राउंड है दोनों में। Then sphere जो हमारी सबसे स्पेशल शेप है, ये हर तरफ से कर्व्ड है, कोई भी सीधी एज इसमें, सीधा फेस इसमें नहीं है, और इसमें ना कोई एज है और ना ही कोई कॉर्नर है। ओके, नेक्स्ट, अब चारों तरफ आपको कुछ शेप्स गिवन है, कुछ पिक्चर्स दिए ऑब्जेक्ट्स की, इनकी शेप देख। सबसे पहले ग्लोब, ये स्फेयर है, स्फेयर। Then book, ये क्यूबॉइड है, ये है cone, cone, then again box cuboid, ये है cylinder, cylinder. Next, next, uh, page पर है ये वाटरमेलन, ये स्फेयर है, ये क्यूबॉइड है, कोई गिफ्ट बॉक्स है। Then ये, अ, जो चेरी रखी है ऊपर, ये है स्फेयर, स्फेयर। Then cuboid, अ, ये है स्फेयर, ये है, अ, क्यूबॉइड, ऑरेंज स्फेयर, ये शेप है एक कोन। Then ये चपाती आपने एक के ऊपर एक रखी बहुत सारी, तो ये बन गई सिलेंडर शेप, सिलेंडर। नेक्स्ट ये है एक cube, then sphere, then, uh, cuboid. ये जो क्रियॉन्स का बॉक्स है आपका कलर बॉक्स, ये भी क्यूबॉइड है। Then bottle, ये है सिलेंडर। गिफ्ट बॉक्स, ये है क्यूब, ये है कोन, अ, ये है क्यूबॉइड, हारमोनियम। Then अब ऊपर आते हैं, बॉल, ये है स्फेयर, इरेजर, ये है क्यूबॉइड, चौक है सिलेंडर, स्फेयर, अ, ये बॉक्स है, अ, स-, अ, क्यूबॉइड, then round, ये है स्फेयर, then एक डाइस, ये है क्यूब, ये है कोन, ये है स्फेयर, ये है cuboid, and then finish. Okay, तो सभी शेप्स के नाम आपको पता हो। हो सकता है एग्जाम में कुछ शेप आ जाए और वो आपसे पूछ ले कि ये, अ, जो ऑब्जेक्ट है ये किस शेप में है, या फिर इस शेप के कुछ ऑब्जेक्ट्स के नाम बताइए। अगर एग्जाम में आता है कि सिलेंडर शेप के कुछ ऑब्जेक्ट्स बताइए, तो आप चौक लिख सकते हैं। Then और सिलेंडर में क्या-क्या गिवन है, चौक है यहाँ पर और, अ, पाइल ऑफ चपातीज लिख सकते हैं, देन वाटर बॉटल लिख सकते हैं। क्यूबॉइड अगर लिखने को आए, हारमोनियम आप लिख सकते हैं, क्रियॉन का बॉक्स आप लिख सकते हैं, देन ये, अ, डिश वॉश बार लिख सकते हैं। ओके, चलिए आगे आते हैं। नाउ नेक्स्ट पेज पर है which shape can you build, कौन सी शेप आप बना सकते हैं। Look what I made with clay and stick, देखो मैंने क्ले और स्टिक्स को यूज करके क्या बनाया है। You too try to make such shapes, आप भी ऐसी शेप्स बनाने की कोशिश करिए। इस बच्चे ने तीन स्टिक्स रखी यहाँ पर नीचे, ज्वाइन किया उनको क्ले से, फिर तीन स्टिक उनके ऊपर रखी और ऊपर उनको क्ले से ज्वाइन किया। यहाँ पर चार स्टिक्स रखी नीचे क्ले से ज्वाइन किया, फिर उनके ऊपर चार स्टिक सीधी रखी, यहाँ पर क्ले से उन्हें ज्वाइन करके फिर क्ले से यहाँ पर ऊपर चार स्टिक ज्वाइन करके ये कौन सी शेप बनाई है, ये बनाया है एक cuboid. Next, try to make these shapes using cubes. Cubes को यूज करके आपको ये शेप्स बनानी है। क्यूब रखेंगे साइड बाय साइड ऐसे, फिर इसके ऊपर सेंटर में ऊपर, साइड में साइड में और नीचे एक cube. Okay, now let us play. एक गेम है, there is a game along the border of this page. इस पेज के बॉर्डर पर जो पिक्चर्स हैं उसके लिए गेम है। Roll the die and move the counter to the next picture associated with the number on the die, if possible without crossing the finish square, and play the game with your friends. The one who reaches the finish mark first wins the game. तो इसमें करना क्या है, एक डाई आप रोल करेंगे, डाई के ऊपर अगर वन आया है तो आप नेक्स्ट पिक्चर पर जाएँगे जो सिलेंडर है शेप में। अभी कैसे करना है वो देखेंगे। टू आया है तो स्फेयर पर जाएँगे, three cone, four cube, five cuboid, और अगर सिक्स आया तो move two steps forward if possible, अगर हो सके तो दो स्टेप्स आगे जाएँगे और फिर देखना है कौन सबसे पहले फिनिश पर पहुंचेगा। ठीक है, मान लीजिए दो बच्चों ने गेम स्टार्ट किया, यहाँ पर वो है, आपने डाई रोल किया, डाई के ऊपर आया टू। अब टू अगर आया है तो आपको कहाँ जाना है, टू के लिए आपको नेक्स्ट स्फेयर शेप पर जाना है। तो देखिए यहाँ से स्फेयर शेप कौन सी है, इस पूरी लाइन में कोई स्फेयर नहीं है। नेक्स्ट में आएँगे आप नेक्स्ट पेज पर, यहाँ पर आपकी बुक में साइड बाय साइड पेजेस हैं, तो पहली स्फेयर शेप आपको ये मिलेगी वाटरमेलन, तो यहाँ पर आप आ जाएँगे। जो भी आपने रखा है, मान लीजिए बटन्स आपने लिए हैं दोनों ने अलग-अलग, अ, कलर के, आपका रेड बटन है तो आप यहाँ पर आ जाएँगे उसको लेकर। ठीक है, फिर आपके फ्रेंड ने रोल किया, उसने रोल किया तो आया वन, वन यानी कि उसको सिलेंडर पर जाना है। अब यहाँ से स्टार्ट से स्टार्ट करना है, सिलेंडर कहाँ पर है, यहाँ पर, तो वो अपने, अ, जो बटन है उसका, अगर उसका ब्लू बटन है लेकर यहाँ पर आ जाएगा उसको। ठीक है, फिर आपने रोल किया डाई को, तो डाई पर आया फाइव, फाइव यानी कि क्यूबॉइड। अब आप अपने रेड बटन के साथ यहाँ पर थे, यहाँ, तो क्योंकि आपको क्यूबॉइड पर जाना है, क्यूबॉइड तो नेक्स्ट ही है, तो आप बस उसको यहाँ से यहाँ ले आएँगे। ठीक है, अगर सिक्स आया होता तो आप दो आगे लेकर जाते, इस तरीके से आप चलते रहेंगे गेम में जब तक आप फिनिश पर नहीं पहुंच जाते। ठीक है, ये टीचर्स आपको खिलाएंगे क्लास में। आगे है in what ways are these shapes the same, ये शेप्स किन तरीकों से सेम है, and in what ways they are, uh, ways are they different, कैसे ये एक दूसरे से डिफरेंट है। सो ये सभी शेप्स एक तरीके से सेम है कि ये सब थ्री डी शेप्स हैं। आप लिखेंगे they are, they all are three D shapes. आपने प्रीवियस क्लास में टू डी शेप्स पढ़ी होंगी, स्क्वायर, रेक्टेंगल, सर्कल, ट्रायंगल, है ना, ओवल शेप। ये थ्री डी शेप्स हैं, नाम आपको पता होंगे। ये है cylinder, cube, cone, sphere and cuboid. और ये डिफरेंट कैसे हैं? क्योंकि सबकी शेप डिफरेंट है, सब में जो फेसेस हैं वो डिफरेंट है। जैसे अगर हम एक क्यूब को देखें, इसमें सिक्स फेसेस हैं और सभी स्क्वायर है। डाई को अगर आप देखेंगे छः के छः फेसेस उसमें स्क्वायर शेप में होते हैं। इसमें भी सिक्स फेसेस हैं लेकिन सब रेक्टेंगल है, ऑपोजिट फेसेस एक जैसे हैं। इसमें कोई भी फेस नहीं है, बिल्कुल राउंड है, एक ही फेस है सिर्फ। इसमें यहाँ से राउंड है, ऊपर से पॉइंटेड है, नीचे से फ्लैट है। इसमें चारों तरफ से बिल्कुल राउंड है, ऊपर और नीचे से फ्लैट है। So they are different because they have different faces and different edges and corners. So but they all are three D shapes, but they have, have different faces, edges and corners. Corners अगर हम देखें, कोन में एक कॉर्नर है ऊपर, अ, क्यूब और क्यूबॉइड में हमने देखे थे एट कॉर्नर्स हैं, वन टू थ्री फोर, चार ऊपर है, फाइव सिक्स सेवन और एक उस तरफ जो अभी हमें दिखाई नहीं दे रहा है। एट कॉर्नर्स हैं, इसमें भी एट कॉर्नर्स हैं, इसमें कोई कॉर्नर नहीं है, इसमें कोई कॉर्नर नहीं है। ओके, तो क्योंकि सभी में अलग फेसेस हैं, शेप भी अलग है फेसेस की, किसी में कर्व्ड फेस है, किसी में फ्लैट फेस है, एजेस अलग है, किसी की फ्लैट, अ, स्ट्रेट एज है, किसी की कर्व्ड एज है, और अलग-अलग कॉर्नर्स हैं। आगे आते हैं। Now look at a die, एक डाई को ध्यान से देखिए। The faces have one to six dots, उनके फेसेस पर एक से लेके छः तक डॉट्स होते हैं। What number is on the face opposite to number one. आप अपने एक डाई को देखिए, अगर आपके पास है, आपके फ्रेंड के पास है, आप देखेंगे वन के ऑपोजिट हमेशा फेस नंबर सिक्स होगा। जो एक करेक्ट डाई है, जो एक स्टैंडर्ड डाई है, वन के ऑपोजिट सिक्स होता है, टू के ऑपोजिट हमेशा फाइव होता है, इसका रूल अभी हम देखेंगे, थ्री के ऑपोजिट हमेशा फोर होता है। तो इसमें रूल ये है, एक डाई भी अभी हम देख लेंगे कि ऑपोजिट फेसेस का सम हमेशा सेवन होता है। देखो वन के opposite six, six plus one seven, five के opposite two, two plus five seven, four plus three seven. So correct die में ऑपोजिट फेसेस पर जो नंबर्स हैं उनका सम हमेशा सेवन होता है, ये आप ध्यान रखेंगे। एग्जाम में पूछ सकते हैं कि बताइए टू के ऑपोजिट कौन सा फेस होगा एक करेक्ट डाई में, तो टू के ऑपोजिट हमेशा फाइव होगा। ऐसे ही फोर के ऑपोजिट क्या होगा, ये फाइव है, पूछेंगे इसके दूसरी तरफ, अभी हमें नहीं दिखाई दे रहा है लेकिन बिना देखे भी आप बता सकते हैं। फाइव के ऑपोजिट इधर टू होगा, टू डॉट्स होंगे, ये थ्री है, थ्री यानी कि पीछे की तरफ फोर डॉट्स होंगे, ऊपर सिक्स है तो नीचे की तरफ हमेशा वन डॉट होगा। Okay, now what pattern do you notice, आपने क्या पैटर्न नोटिस किया? Six, five and four, that sum of opposite faces is seven. Opposite faces का सम सेवन है। Now next is in what order is this model built, किस ऑर्डर में ये मॉडल बनाया गया है? सो, इस मॉडल में सबसे पहले तीन क्यूबॉइड्स को यूज किया गया है एज स्टेयर्स। तो सबसे पहले आप कहेंगे in this model three cuboids, red cuboids are used for stairs. Then ये टू क्यूबॉइड्स हैं जिनको एज बेस यूज किया गया है, two cuboids forming the base. Then एक लॉन्ग क्यूबॉइड है, ये एक और क्यूबॉइड है जिसको जो फ्लोर है, a long cuboid, uh, is serving as the floor. Then there are four cylindrical pillars, ये चार सिलेंडर्स हैं, वन एक इधर थोड़ा हमें दिख रहा है, एक ये है, ये पिलर्स हैं, four cylindrical pillars. Then there is another long cuboid as roof, छत के जैसे एक और क्यूबॉइड यूज किया गया है। And four cones are, four blue cones are placed on the top of roof cuboid. इस रूफ क्यूबॉइड के ऊपर फिर चार कोन्स हैं, ठीक है, ये आप लिख लेंगे, फिर से देख लेते हैं। आप कहेंगे in this model three cuboids are used as stairs, तीन क्यूबॉइड्स को एज स्टेयर यूज किया गया है सीढ़ियों की तरह। Two cuboids forming the base, then one long cuboid is used to make the floor, then there are four cylindrical pillars, one more long cuboid is used as roof and four cones are placed on the roof cuboid. Clear? Next, नाउ ये बच्चा बोलता है what shape do you get if you join a cube and a cuboid. एक क्यूब और क्यूबॉइड को अगर आप जोड़ देंगे कौन सी शेप आपको मिलेगी? तो यहाँ पर आपको एक क्यूबॉइड शेप ही मिलेगी अगर दोनों की हाइट सेम है। और अगर हाइट सेम नहीं है जैसा इस केस में है तो आपको एक स्टेयर जैसा शेप मिल जाएगा। How many cubes are use to make this shape? फिर इस गर्ल ने एक शेप बनाई है, आप भी बना सकते हैं। बताइए इसको बनाने में कितने क्यूब्स लगे होंगे। तो ये बनाकर आप देखेंगे, अभी पॉसिबल नहीं है बना, बताना, इसे बता सकते हैं हम। एक्चुअली जब इस तरीके की शेप्स को आप देखते हैं तो कुछ क्यूब्स इसमें छिपे हुए भी है जो आपको दिखाई नहीं दे रहे हैं। जैसे येलो एक क्यूब है, इसके नीचे भी बहुत सारे क्यूब्स होंगे, तभी येलो क्यूब रखा हुआ है, अदरवाइज वो नीचे गिर जाता, लेकिन वो आपको नहीं दिखाई दे रहे हैं। तो इसमें आपको अज्यूम करना होगा। यहाँ पर कितने one two three four five, three cubes ऐसे हैं, थ्री ऐसे हैं। तो देखो इस लाइन में अगर थ्री क्यूब्स हैं, ये ये हमें साइड से दिखाई दे रहे हैं, इस लाइन में भी थ्री होंगे और इस लाइन में भी थ्री होंगे, ये ऑरेंज के पीछे। तो बेस में इसके नाइन क्यूब्स हैं। ओके, ऊपर आते हैं, यहाँ पर भी नाइन होते लेकिन इन दोनों के ऊपर क्यूब नहीं रखे गए, तो मतलब इसमें nine minus two seven cubes हैं। और अगर सबसे ऊपर वाले फ्लोर को हम देखें, इसमें भी सेवन होते लेकिन फिर इन दोनों के ऊपर नहीं रखे गए क्यूब्स, तो इसमें कितने होंगे, फाइव क्यूब्स हैं। देखो फाइव हमें दिखाई भी दे रहे हैं टॉप से, one two three four and five. तो टोटल कितने क्यूब्स हैं इस मॉडल में, nine plus seven sixteen, sixteen plus five twenty one. ये मॉडल बनाने में आपको ट्वेंटी वन क्यूब्स लगेंगे। नीचे वाले में नाइन है, आपको थोड़ा इमेजिन करके देखना होगा ये बना कैसे है। फिर इन दो के ऊपर नहीं है, इस वाले उसमें बाकी सब के ऊपर है, इनके ऊपर यहाँ यहाँ पीछे भी होंगे, तो इसमें नाइन माइनस टू सेवन हो गए। फिर यहाँ पर इन दोनों के ऊपर नहीं है तो सेवन माइनस टू ये फाइव हो गए। Okay, next, now in how many different ways can you join three cubes. तीन क्यूब्स को आप किस तरीके से अलग-अलग तरीकों से ज्वाइन कर सकते हैं। तो एक तो यही तरीका है साइड बाय साइड, एक आप एक दूसरे के ऊपर भी रख सकते हैं ऐसे इस तरीके से, या फिर जैसे इन डाइस को रखा गया है ऐसे एक दूसरे के ऊपर रखकर। Okay, now name the shapes used in these models. In models में कौन सी शेप्स यूज की गई है? इन सभी मॉडल्स में क्यूबॉइड्स को यूज किया गया है, ये क्यूबॉइड्स हैं। So cuboids. Describe how the shapes are arrange to make them. अब कैसे शेप्स अरेंज की गई? नीचे क्यूब, क्यूबॉइड रखा आपने, फिर दोनों साइड्स में क्यूबॉइड्स रखें बाहर की तरफ निकलते हुए, और ऊपर एक और क्यूबॉइड प्लेस किया। यहाँ पर कुछ छोटे क्यूबॉइड्स रखे फाइव, और फिर ऊपर एक थोड़ा बड़ा क्यूबॉइड रखा जिसकी लेंथ ज़्यादा थी। यहाँ पर आपने इक्वल साइज के क्यूबॉइड्स रखे हैं one two three four five six, different colours के। Then यहाँ पर एक ग्रीन, फिर थोड़ा ये पर्पल कलर और ऊपर ये, अ, yellow and orange, ये तीन क्यूबॉइड्स आपने रखे। Okay, now use six dice to make the following shapes. ये शेप्स बनानी है सिक्स डाइस को यूज़ करके। एक क्यूबॉइड आपको बनाना है तो क्यूबॉइड आप ऐसे बना सकते हैं जैसे बेस में आपने थ्री ये क्यूब्स रखे, डाइस रखे, इनके ऊपर एक एक और डाइस रख दीजिए तो वो एक क्यूबॉइड शेप बन जाएगी। नेक्स्ट और टावर, टावर बना सकते हैं एक दूसरे के ऊपर रख के इस तरीके से, जैसे तीन डाइस आपने नीचे रखे, फिर टू, फिर वन, ये टावर, या फिर सिंपल एक दूसरे के ऊपर रखे ऐसे, जैसे ये one two three four five रखा है, एक और इसके ऊपर रख दीजिए। ओके, आगे any other shape of your choice, आप अपनी चॉइस की भी कोई शेप बना सकते हैं। दैट्स ऑल स्टूडेंट्स, ये था चैप्टर नंबर टू। होपफुली सभी कॉन्सेप्ट्स आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। Thank you so much for watching.